दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि itel vision 1 plus mobile का वाइब्रेटर किस तरह तब्दील करेंगे। तो दोस्तों, सबसे पहले आपने इसका सिम ट्रे निकालना है। सिम ट्रे निकालने के बाद इसका बैक कवर खोल ले तो उसी सिम वाली जगह पर नाखून या ओपनर वगैरह को साथ यहाँ से आपको रास्ता आसानी से मिल जाएगा और आपका ये बैक कवर आसानी से खुल जाएगा। बैक कवर खोलने के बाद इसके नीचे हिस्से के जितने भी पेज है सारे पेज खोल ले, एक भी पेज बाकी नहीं रहना चाहिए। पेज खोलने के बाद इसका ये कवर खोल दे। कवर खोलने के बाद इसका जो चार्जिंग फ्लैक्स टिप वाला जैक है वो जैक निकाल दे और एंटीना केबल का जैक निकाल कर इसका जो वाइब्रेटर है इसके टांके खोल दे। तो उसके दो वायर होते हैं, दो टांके, तो दोनों टांके खोल कर इसको बाहर निकाल ले। अगर आपके पास काव्या है तो ठीक है, वरना काव्या ना हो तो फिर आप ये नहीं लगा सकते। इसको खोल तो सकते हो लेकिन दूसरा लगाओगे तो उसके लिए टांके ज़रूर चाहिए कि टांके लग जाए इसके। अब इसको बाहर निकाले, ये इसका वाइब्रेटर मोटर है और इसमें दूसरा नया वाइब्रेटर लगा ले। और इसके दोनों टांके लगाए, एक प्लस होता है एक माइनस, जो रेड कलर का है ये प्लस है और ये ब्लैक कलर वाला माइनस है। तो इस बोर्ड के ऊपर आपको निशान दिखाई देंगे, एक प्लस होगा एक माइनस होगा, तो वहाँ पर इसके टांके लगा ले। टांके लगाने के बाद इस वाइब्रेटर को मोबाइल के पैनल में इसी तरह से बिठा दे और इस पर ये कवर लगा ले। कवर लगाने के बाद इस पर पेच लगा ले। जब कवर सही तरह से बैठ जाए तब इस पर पेच लगा ले। तो दोस्तों, इस पर आपने वही पेच लगाने हैं जो पेच आपने इससे उतारे थे, दूसरे पेच नहीं लगाओगे, क्योंकि अगर आपने इस पर बड़े पेच लगा दिए तो ये नीचे स्क्रीन में चले जाएंगे और आपके स्क्रीन को तोड़ देंगे। पेच लगाने के बाद इस पर बैक कवर लगा ले। बैक कवर इस पर बिल्कुल सीधा रखकर साइडों से थोड़ा सा जोर दे रहे तो ये खुद ब खुद फिट हो जाएगा, ज़्यादा जोर देने की ज़रूरत नहीं है। और आखिर में इसमें सिम ट्रे लगा ले।